नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Vinita's Balcony Garden में। तो आज हम बात करेंगे indoor plants के बारे में। आ, सर्दियों में इतने दिन तो हमने प्लांट्स को नहलाया नहीं, ठंडा पानी हम नहीं डाल सकते थे क्योंकि ठंड में ये बहुत ही आराम से ग्रो करते हैं। ग्रो तो होते हैं, थोड़े बहुत हल्के हल्के होते रहते हैं, लेकिन हमें इन्हें ज़्यादा छेड़ना नहीं चाहिए। तो अब जब फरवरी का मंथ स्टार्ट हो चुका है और आधा निकल भी चुका है, तो अब मैं इन सभी को अच्छे से शावरिंग करके एक एक पत्ती साफ़ करके इनकी, और फिर इनमें मैं इसमें खाद खाद दे दूँगी और अच्छे से वाटरिंग कर दूँगी। तो सारे indoor plants को हमको अब यही काम करना है और जो भी अगर सूखी हुई कोई पत्तियाँ होती हैं तो उनको हटा देना है और बहुत अच्छे से आप वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर की खाद दे सकते हैं, गुड़ाई करके और आप दे दीजिए। अगर आप केमिकल यूज़ करना चाहते हैं एनपीके, तो आप एनपीके इसका स्प्रे भी कर सकते हैं और मिट्टी में भी दे सकते हैं। और महीने में एक बार आप गर्मियों में दीजिए क्योंकि ये गर्म होती है और क्वांटिटी आपको बहुत कम रखनी है जिससे पत्तियाँ ना जलें, क्योंकि केमिकल गर्मी में यूज़ करने से केमिकल से ये जड़ों को नुकसान पहुँचा सकता है। तो बस आप मेरी तरह जैसे मैं शावरिंग कर रही हूँ तो मैंने इनमें खाद दे दी थी और गुड़ाई करके थोड़ी हल्की हल्की, क्योंकि ये मैंने वैसे भी कोकोपीट और वर्मी कंपोस्ट और परलाइट मिक्स करके लगाए हुए हैं। तो आप वर्मी कंपोस्ट में नीम खली मिक्स करके और आप इसमें नीचे दे थोड़ी सी जगह बना के और आप वर्मी कंपोस्ट और नीम खली का मिक्स करके और उसको डाल के और साथ में ऊपर से आप वापस से ये मिट्टी से कवर कर दीजिए और फिर अच्छे से पौधों को नहला के और वाटरिंग कर दीजिए। गर्मियों में आपको इन्हें ब्राइट लाइट में रखना है प्लांट्स को और ध्यान रखना है कि दिन की जो तेज़ धूप होती है वो ना लगे। सुबह की आप दो घंटे की धूप या फिर शाम की दो घंटे की धूप जाती हुई वो दे सकते हैं। और जब भी आपके indoor plant की सॉइल सूखती है तो आप बहुत अच्छे से प्लांट को नहला के और बहुत ही अच्छे से गर्मी में पानी देना चाहिए। चारों तरफ से अगर आप किसी बॉटल से या किसी से दे रहे हैं तो वो चारों तरफ से आप इवनली आपको पानी देना है, क्योंकि अगर आप एक साइड से देते हैं तो कोकोपीट में एक साइड से पानी डालने से एक साइड से ही पानी पूरा निकल जाता है, वो चारों तरफ पूरी जड़ों को नहीं मिलता है। तो आपको इस बात का खास ध्यान रखना है। सर्दियों में तो एक हफ्ते में एक बार पानी की ज़रूरत पड़ रही थी या दस दिन में, लेकिन अभी आपको कम से कम दो तीन दिन के अंतराल में आपको डालना ही होगा अगर आपका प्लांट कोकोपीट में लगा है। अगर आपने सॉइल में लगाया हुआ है, एक पार्ट सॉइल कंपोस्ट और कोकोपीट और रेत। इन चारों में भी आप लगाते हैं मिक्स करके बराबर बराबर मात्रा में तो आपका प्लांट बहुत अच्छे से चलता है। और इस तरीके से आपने अगर मॉस स्टिक लगा रखी है तो आप पूरी मॉस स्टिक को स्प्रे की मदद से, और अगर आप पानी देना चाहते हैं पूरे प्लांट पे तो इस तरीके से ऊपर से पूरी उसको मॉस स्टिक को गीला कर दीजिए, जिससे आपके मनी प्लांट एंजॉय पोथोस या आपकी जिस तरीके के पान, इस तरीके के जो प्लांट है इनकी ग्रोथ बहुत अच्छे से होगी। और गर्मियों में हम प्लांट्स को दूर दूर रखने की बजाय सारे indoor plants को एक साथ रखेंगे तो एक दूसरे का मॉइस्चर उनको मिलता रहेगा, जिससे उनकी पत्तियाँ सूखेंगी नहीं और वो मॉइस्चर, क्योंकि मॉइस्चर indoor plants को बहुत पसंद होता है, तो आपको ख़ास ध्यान रखना है। और आपके ट्यूबर वाले जो प्लांट होते हैं तो उसमें बहुत ही अच्छे से वेल ड्रेनिंग सॉइल होनी चाहिए, क्योंकि पानी अगर खड़ा रह जाता है तो उसके ट्यूब गल जाते हैं, जैसे कि स्पाइडर प्लांट। अगर आप देखते हैं कि गर्मी में ठंडक वाली जगह अगर आप इन indoor plants को इंडोर प्लांट समझ कर रख देते हैं अंदर कहीं अंधेरे जगह पे जहाँ पर रोशनी कम आती हो, ठंडक हो, तो आपको ऐसा नहीं करना है। आपको ऐसी जगह रखना है जहाँ पर इनडायरेक्ट सनलाइट मिलती हो इन्हें, या फिर कहीं से छन के धूप आती हो तो, और जहाँ पर बहुत अच्छी ब्राइट लाइट हो, सिर्फ हमें वहीं प्लेस करना है जिससे इनकी ग्रोथ बहुत अच्छी हो। और आपको ध्यान रख के जो भी हमारे सकुलेंट्स प्लांट हैं या indoor plants हैं, ट्यूबर वाले प्लांट्स हैं, तो इनमें हमको महीने में एक बार फंगीसाइड जड़ों में और पत्तियों पे ज़रूर स्प्रे करना है, जिससे कभी पानी ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि क्या होता है गर्मियों में मिट्टी ऊपर की सूख जाती है और अंदर से गीली भी हो सकती है, जब हम पानी देते हैं तो हमें पता नहीं लगता है, तो आप तो आपके प्लांट में फंगस नहीं लगेगा। और महीने में एक बार आप माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में सीवीड भी लिक्विड दे सकते हैं, तो आप कभी वर्मी कंपोस्ट, कभी सीवीड, इस तरीके से आप खाद दे सकते हैं, लेकिन महीने में एक बार ही देनी है हमें indoor plants को। बस आपको शावरिंग का ध्यान रखना है, कुछ प्लांट्स को शावरिंग बहुत पसंद होती है तो आपको शावरिंग, शावरिंग करते रहनी है और जब भी वाटरिंग करनी है तो बहुत अच्छे से करनी है। और जहाँ तक प्रपोगेशन की बात है तो आप अभी इन्हें रिपॉट भी कर सकते हैं, कटिंग से आप लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं, जैसे कि मनी प्लांट। अगर मनी प्लांट की आपको छोटी से छोटी कटिंग भी मिल जाती है तो उसको ग्रो कर सकते हैं। और अगर घना आप बनाना चाहते हैं, किसी बास्केट में लगाना चाहते हैं तो बहुत सारी कटिंग्स लगा सकते हैं एक साथ। मेरा एक वीडियो है मनी प्लांट के ऊपर, तो वो आप देख सकते हैं, उससे आप बहुत अच्छे से लगा सकते हैं। और बाकी प्लांट्स की भी कटिंग या रीपॉटिंग जो भी करनी है आप फरवरी मंथ में कर सकते हैं। इस समय प्लांट शौक में नहीं जाता है और बहुत अच्छे से ग्रो होता है। बस आप अगर ख़रीद के लाते हैं नर्सरी से तो तुरंत रिपॉट मत कीजिए, थोड़े दिनों बाद ही हमें रिपॉट करना चाहिए।